Welcome to our YouTube channel Shweta classes. बच्चों, ये हमारा क्लास सिक्स चैप्टर टू है, ठीक है, कंपोनेंट्स ऑफ फूड। ये हमारा पार्ट वन रहेगा, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा। वीडियो में इतनी ज़्यादा कोई भी ऐसी बातचीत नहीं होती है जिससे आपका समय बर्बाद हो, ठीक है। पार्ट टू भी इसके बाद रहने वाला है चैप्टर टू का। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो आपके एनसीईआरटी के मेन मेन पॉइंट्स हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जिनसे क्वेश्चंस बनते हैं, ये पूरा का पूरा जो डाटा है वो आपका एनसीईआरटी से ही कलेक्ट किया गया है, ठीक है। आप लोग ये इमेजेस देख रहे हैं, ये एक एक स्लाइस में है, आप बताइए ये कौन से विटामिन की है, ठीक है। फूड की अगर हम लोग बात कर लें तो हर वो चीज़ जिसको हम लोग खा सकते हैं, ठीक है, जो एडिबल है, उसको हम लोग फूड कहते हैं। फूड के बारे में कल हम लोगों ने पढ़ा था कि फूड जो है वो हमारी ग्रोथ में मदद करता है, हमारी बॉडी में रिपेयर और रिक्वायरमेंट्स को फुल करता है, ठीक है। फूड हमको एनर्जी देता है, फूड से हमको fat, carbohydrate, starch, mineral, nutrition सब कुछ मिलता है। आज भी हम लोग फूड के बारे में ही डिस्कस करेंगे। फूड क्या है, एक एडिबल सब्सटेंस है, provide energy to the living beings, repair the old tissues, build new tissues. जितने भी पुराने टिश्यूज़ होते हैं उन सबको रिपेयर करता है और नए टिश्यूज़ को, नए सेल्स को बनाता है। न्यूट्रिशन की अगर हम लोग बात कर लें तो वो process consuming nutrition required for the growth and development of a body and to obtain energy. जब भी हम लोग कोई खाना खाते हैं तो हमारा खाना खाने के पीछे का जो मेन मोटो होता है वो यही होता है कि ये खाना खा के हमको एनर्जी मिलेगी, हमारी जो बॉडी है वो अच्छे से डेवलप करेगी, अच्छे से उसमें ग्रोथ होगी। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि खाना वही खाना चाहिए जिसमें ज़्यादा न्यूट्रिशन हो। जैसे जिन घरों में बच्चे दाल वगैरह नहीं खाते हैं, हरी सब्जी नहीं खाते हैं, उनके पेरेंट्स अक्सर उनको ये बात कहा करते हैं कि इसमें ज़्यादा ज़्यादा प्रोटीन होता है, ठीक है। अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है वो ये है कि three main nutritions are fat, protein and carbohydrate, ठीक है। जो थ्री मेन न्यूट्रिशन है वो है फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। जिसमें प्रोटीन, जिसमें जो प्रोटीन होता है हमारा वो बॉडी बिल्डिंग फूड होता है, इसके बारे में भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। कार्बोहाइड्रेट और फैट जो है वो हमारा एनर्जी गिविंग फूड होता है, ठीक है। In addition our body requires water, salt, vitamins and fibres. इसके अलावा मीन्स न्यूट्रिशन में अगर हम लोग फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की बात कर लें तो इसके अलावा हमारी जो बॉडी को, हमारे जो शरीर को जिस चीज़ की ज़रूरत है वो है वाटर, सॉल्ट, नमक, विटामिन्स और फाइबर्स, ठीक है। खाने में फाइबर्स की मात्रा अगर अच्छी होती है तो लोगों को कभी भी पेट से संबंधित दिक्कतें नहीं होती हैं। Various food components are grouped in three classes. हम लोग जो फूड कंपोनेंट है उनको तीन क्लासेस में हमने बांट रखा है। पहला एनर्जी गिविंग फूड है, दूसरा बॉडी बिल्डिंग फूड है और तीसरा प्रोटेक्टिव फूड है। एनर्जी गिविंग फूड में हमारे कार्बोहाइड्रेट और फैट आते हैं, आप इस चीज़ को ज़रूर नोट कर लीजिएगा। और उसमें भी फैट जो है वो आपका ज़्यादा एनर्जी गिविंग, ठीक है। लेकिन अगर फैट की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है तो एक एक प्रॉब्लम होती है जिसको हम लोग ओबेसिटी नाम से जानते हैं, ये होने का चांसेस बढ़ जाता है। इसीलिए अगर आप लोग ज़्यादा फैट की चीज़ें खाते हैं तो फिजिकल एक्सरसाइज में अपने आप को ज़्यादा इन्वॉल्व रखने की कोशिश किया करें।
बॉडी बिल्डिंग, बॉडी बिल्डिंग में प्रोटीन आ जाता है, जैसा अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि ये बॉडी के जो भी डैमेज पार्ट्स होते हैं उनको रिपेयर करने में काम आता है। और प्रोटेक्टिव फूड में विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो हमारे शरीर की ज़रूरत होते हैं, जिनसे अगर कोई भी चीज़ की कमी होती है तो विटामिन्स और मिनरल्स खाने से हम उस चीज़ को प्रोटेक्ट कर पाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप ग्रुप देख रहे हैं, जो पहला ग्रुप है हमारा वो है कार्बोहाइड्रेट और फैट का, प्रोटीन्स का, ठीक है। आप पनीर जानते हैं, बादाम जानते हैं, चिकन, ये सब चीज़ें क्या, ये सब चीज़ें हमें प्रोटीन देती हैं। प्रोटेक्टिव फूड की अगर हम लोग बात कर लें तो उसमें विटामिन्स आते हैं, विटामिन जैसे कि आपके विटामिन सी हो गया, ये सब चीज़ें जो हैं, ठीक है, और फ्रूट्स वगैरह हो गए। मिनरल जैसे खीरा है, ककड़ी है, इन सब चीज़ों में पानी की मात्रा पाई जाती है। और एनर्जी गिविंग फूड में हमारा पोटैटो है और मिल्क है, ये सब चीज़ें हमको एनर्जी देती हैं। अब हम लोग बात कर लेंगे कार्बोहाइड्रेट्स की। तो कार्बोहाइड्रेट्स वो होते हैं जैसे कि अगर आप लोग कार्बोहाइड्रेट्स किस में पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट्स वेजिटेबल्स में पाया जाता है, फ्रूट्स में भी पाया जाता है। अच्छा, ये आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बताइए क्या कि जिसमें कार्बोहाइड्रेट होता है उसमें स्टार्च होता ही होता है, या फिर जिसमें स्टार्च होता है उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है। और इसका एक कॉमन एग्जाम्पल क्या होगा, grain such as wheat, rice, sorghum, peas, beans, sabudana, sugar cane, sugar beet, many fruits like banana, mango, melon, vegetables are good source of carbohydrate. Cellulose, starch, sucrose, glucose and fructose are the important carbohydrate found in our food. तो अगर पह-, सबसे पहली बात तो आप इन चीज़ों को नोट कर लेंगे, ठीक है। ये क्योंकि देखिए चाहे पेपर आपका CTET का हो और चाहे आपका UPTET का, हमने इस चीज़ को बहुत क्लियरली मेंशन कर दिया है कि हम लोग UPTET को पर्सपेक्टिव में रख के प्रिपरेशन कर रहे हैं। बट ऐसा नहीं है कि आपके CTET में इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि आपका जो सिलेबस है वो सिक्स टू एट्थ का सेम है। बट UPTET क्या करता है, आपको नाइन टेंथ के भी क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। तो हम अपना बेसिक से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अभी तक किसी भी तरीके का कोई नोटिफिकेशन साइट की तरफ से रिलीज़ नहीं हुआ है, ठीक है। बट हम अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर चुके हैं। तो क्वेश्चंस इसी तरीके के बनते हैं कि what are the important carbohydrates that we found in our food, और आपको ऐसे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो आपको ये याद रखना है कि cellulose, starch, sucrose, glucose, fructose, ये सब कुछ हमें मिलता है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट्स जो हैं वो हम लोगों ने ऊपर देखा था कैसे हैं, एनर्जी गिविंग फूड है, ये हमारी बॉडी को एनर्जी देते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स मेनली दो तरीके के होते हैं, एक शुगर और दूसरा स्टार्च। शुगर जो होता है वो सिंपल कार्बोहाइड्रेट होता है, वहीं स्टार्च जो है वो आपका कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होता है। ये चीज़ भी आप याद रखेंगे क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में इस तरीके की चीज़ें अक्सर सामने आ जाती हैं। अब हम लोग सिंपल कार्बोहाइड्रेट के अगर कुछ एग्जाम्पल्स देख लें जो हमको NCERT में गिवन है, वो है fruit, honey and table sugar. Table sugar भाई जो आप अपने घर की चाय में यूज़ करते हैं। स्टार्च की अगर हम लोग बात कर लें तो स्टार्च जो होते हैं वो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होते हैं। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट वो होते हैं जैसे कि जो प्लांट है वो स्टोर करते हैं energy in form of starch, ठीक है। Wheat, rice, corn, potato and bread. Potato जो है उसमें स्टार्च होता है, पोटैटो में कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है।
इवन शुगर भी पाया जाता है। तो ये एनसीईआरटी में जितने भी एग्जाम्पल्स दिए गए हैं ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो इन चीज़ों को आप ज़रूर ध्यान में रखेंगे। प्लांट प्रोडक्ट, अब यहाँ पे एक डाइजेस्टिव सिस्टम का आपको बताया गया है कि किस तरीके। सबसे पहले तो आप ये नोट कर लीजिए कि जो प्लांट है, जैसे मान लीजिए कोई एक बॉडी है, ठीक है, उसमें अभी फुल ऑफ एनर्जी है, लेकिन उसने एक्स्ट्रा कहीं ना कहीं से कुछ खा लिया, उसके अंदर एक्स्ट्रा कार्बोहाइड्रेट हो गया, तो अब वो कार्बोहाइड्रेट कैसे स्टोर होगा? तो वो जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो प्लांट्स के फॉर्म में तो स्टार्च के रूप में स्टोर हो जाता है, लेकिन एनिमल और ह्यूमन में वो किस तरीके से वो ग्लाइकोजन नाम से एक फॉर्म होता है, जैसे स्टार्च होता है उसी तरीके से होता है ह्यूमन और एनिमल में, उस फॉर्म में स्टोर होता है। तो आप लोग या तो इस लाइन को लिख लीजिए, नहीं तो अभी हम लोग इन सीरीज़ को कंप्लीट करने के बाद जब हम अपने हैंडमेड नोट्स आपके साथ शेयर करेंगे तो हम आपके साथ इस बात को शेयर करेंगे कि जो प्लांट है वो कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च के रूप में स्टोर करता है। वहीं अगर हम लोग एनिमल और ह्यूमन की बात कर लें तो वो ग्लाइकॉन नाम से स्टार्च को, कार्बोहाइड्रेट को अपनी बॉडी में स्टोर कर लेते हैं, ताकि फिर जब आपकी एनर्जी लो होने लगती है तो इसी चीज़ को दोबारा से आ, क्या किया जाता है, रिसाइकिल कर दिया जाता है। अब यहाँ पर आपको एक थोड़ा सा सिस्टम दिया गया है कि किस तरीके से जो आपका खाना है वो एनर्जी में कन्वर्ट होता है। तो सबसे पहले प्लांट प्रोड्यूस है, मतलब आपने कुछ भी खा लिया, मान लीजिए आपने आलू खा लिया, फिर उसने आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को जा कर के ब्रेक किया, फिर वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हुआ, फिर वो एब्जॉर्ब्ड इनटू ब्लड हुआ और फिर उसके बाद एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। इन केस आपको उस टाइम पे एनर्जी की ज़रूरत नहीं है तो ये जो एब्जॉर्ब्ड इनटू ब्लड है वो अगर ह्यूमन और एनिमल की बात कर लें तो वो ग्लाइकॉन में हो जाएगा, और हम लोग अगर प्लांट की बात कर लें तो स्टार्च में हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जो स्टार्च है, जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज के ही तो फॉर्म हम लोगों ने देखे थे ना, कार्बोहाइड्रेट्स के ही, तो वो क्या करता है, वो एब्जॉर्ब इनटू ब्लड करेगा और अगर उस टाइम पे ज़रूरत नहीं है तो वो ग्लाइकॉन या फिर स्टार्च के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, ये हमारी स्लाइड रिपीटेड है। अब हम लोग बात कर लेंगे फैट्स की। तो अगर हम लोग फैट्स की बात कर लें तो अभी हम लोगों ने देख लिया था कि फैट भी है हमारा एनर्जी गिविंग फूड है, ठीक है, लेकिन फैट जो है वो कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा एनर्जी देता है, इस चीज़ को आप लोग नोट करेंगे। क्लास सिक्स की एनसीईआरटी में एक समोसे का एग्जांपल दिया गया है कि आप किसी भी चीज़ में फ़ैट है या नहीं है तो आप कैसे उस चीज़ को पहचानेंगे। तो आप टिश्यू पेपर पे जब अपना समोसा रखते हैं तो देखते हैं कि उसमें ऑयल के पैचेस आ जाते हैं। ऑलराइट, groundnut oil, soybean oil और मस्टर्ड ऑयल, ये फॉर्म है किससे, प्लांट से। ये सब हमको प्लांट से मिलते हैं। बटर और घी जो है ये हमको एनिमल से मिलता है। ये दोनों ही यानी कि जो हमको फैट्स हैं प्लांट से भी मिल सकते हैं और एनिमल से भी मिल सकते हैं। Fats act as fuel, fuel यानी कि एनर्जी देने का काम करते हैं, provide more energy than carbohydrates. यहाँ पे ये लाइन को मेंशन भी किया गया है, ठीक है। जैसे आप अपनी गाड़ी में फ्यूल डालते हैं और आपकी गाड़ी को अच्छी सी स्पीड मिल जाती है, उसी तरीके से जब आप फैट चीज़ें खाते हैं, फैटी चीज़ें, तो आपकी बॉडी को भी फ्यूल मिलता है, एनर्जी मिलती है। और fat provide more energy than carbohydrate. It help protect from organ from injury, body organ from injury and prevent loss of heat from the body surface.
ये फैट जो है वो आपकी बॉडी को इंजरी होने से प्रोटेक्ट करता है। और अभी मैंने आपको बताया था कि अगर आपके बॉडी में टू मच फैट डिपॉजिट होता है तो आपको ओबेसिटी नाम की समस्या से जूझना पड़ सकता है। तो अगर आप लोग ज़्यादा फैट वाली चीज़ें खाते हैं तो अपने आप को फिजिकल एक्टिविटीज़ में ज़्यादा इन्वॉल्व रखिए। इन केस ऐसा नहीं कर सकते हैं तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि कोई भी खाना फैट वाली चीज़ें खाने के बाद आप बैठे नहीं, आप चलें, दौड़ें, टहलें, इस टाइप की चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। अब what is good fat? Good fat क्या होता है? अब यहाँ पर हमने फ़ैट को तीन तरीके से डिफाइन कर रखा है। एक गुड फैट है, एक नॉट गुड है और एक बहुत बेकार है, ठीक है, रियली बैड। तो गुड फैट में आपका आता है मोनो अनसैचुरेटेड फैट। अब मोनो अनसैचुरेटेड फैट क्या है? देखिए आपने अनसैचुरेटेड तो सुना ही होगा, ऑलराइट। ये आप जब केमिस्ट्री पढ़ेंगे ना तो उसमें आप बॉन्डिंग वगैरह पढ़ेंगे तो उसमें आप जानेंगे कि सैचुरेशन और अनसैचुरेशन हम किसे कहते हैं। तो अगर हम लोग गुड फैट्स के कुछ एग्जांपल्स की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं avocado, salmons, almonds, walnut, flaxseed, olive oil etcetera, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग नॉट गुड फैट की बात कर लें, मतलब जो फैट सैचुरेटेड है, बहुत ज़्यादा गुड नहीं है, वो कैसा है, तो जैसे full fat dairy fatty animal proteins might increase the risk of heart attack, high cholesterol and some cancers including. देखिए क्या होता है कि जब आप लोग एनिमल्स या फिर एनिमल प्रोडक्ट्स खाते हैं, एनिमल प्रोटीन लेते हैं, एनिमल प्रोटीन में जैसे आप एग्जांपल में यहाँ पे देख सकते हैं चिकन वगैरह रखा हुआ है, या फिर आप ज़्यादा घी वगैरह खाते हैं, उसकी मलाई खाते हैं, तो क्या होता है ज़्यादा चिकनी चीज़ें खाने से भी हमको हाई कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम हो सकती है। और ज़्यादा ही ये non veg means animal protein लेने से क्या होता है, हमको हार्ट्स की जो डिजीज़ होती है वो बढ़ सकता है। अक्सर आप देखते हैं कि लोगों को बहुत बाईपास हुआ होता है, हार्ट बाईपास हुआ होता है, एक्स वाई जेड चीज़ें हुई होती हैं, तो कहीं ना कहीं वो अपना जब एक्सपीरियंस शेयर करते हैं तो वो इस चीज़ को बताते हैं कि हम बहुत ज़्यादा घी खाते थे, हम बहुत ज़्यादा दूध पीते थे, या फिर हम बहुत ज़्यादा नॉन वेज चीज़ों का सेवन किया करते थे। और जो रियली बैड फैट है वो है आज के टाइम के momos, French fries, packet of chips, candies, ये सब चीज़ें जो हैं, ये सब चीज़ें भी आपकी हार्ट की प्रॉब्लम को बढ़ाने में मदद करती हैं, क्योंकि इनका जो ऑयल होता है वो बहुत स्टिकी होता है। वो क्या कर, जब आप खाते हैं ना तो वो चीज़ें आपके अंदर जाके स्टक कर जाती हैं। अब हम लोग यहाँ पे प्रोटीन की बात करेंगे। तो प्रोटीन हमने पहले अभी देखा था कि प्रोटीन हमारा कौन सा फूड है, बॉडी बिल्डिंग फूड है, ठीक है। ये चीज़ें आप लोग प्लीज़ याद रखिएगा, ये हम आपको बार बार याद दिला रहे हैं क्योंकि यही सब चीज़ें आपसे एज अ ऑप्शन दे के पूछ ली जाएंगी कि प्रोटीन क्या है, आपका एनर्जी गिविंग फूड है, बॉडी बिल्डिंग फूड है, न्यूट्रिशन है, मिनरल है, और आप यहीं पर आकर के कंफ्यूज हो जाएंगे। तो प्रोटीन की बात अभी हम लोगों ने की थी। एनिमल प्रोटीन और प्लांट, प्लांट प्रोटीन ये भी हमको दो तरीके से मिलता है। अगर हम लोग प्लांट प्रोटीन की बात कर लें तो नॉर्मल सी बात है, वही हमारी जितनी भी ग्रीन वेजिटेबल्स वगैरह होती हैं, दाल वगैरह हैं, ये सब चीज़ें। एनिमल प्रोटीन की बात कर लें तो वही हमारा मिल्क, घी, एग, दही, चिकन, ये सब चीज़ें हमारी एनिमल प्रोटीन से आ जाती हैं।
इंपॉर्टेंस की बात कर लें प्रोटीन की तो required for growth and repairing of our body, और ये बॉडी में नए टिश्यूज़ बनने में भी मदद करती है। From tough fibrous nature of hair and nails and also for the structure of muscles. हर चीज़ में प्रोटीन का एक इंपॉर्टेंट रोल है। Part of our blood and help in proper functioning of our body. अगर आपकी बॉडी में सही मात्रा में प्रोटीन मिल रहा है तो आपके जो भी पार्ट्स हैं बॉडी के वो अच्छे से वर्क करेंगे, आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी एकदम क्लियर रहता है, ठीक है। और न्यू टिश्यूज़ बनाते हैं, ठीक है, और for building new tissues in short period, जैसे कि कम समय में जो न्यू टिश्यूज़ बन जाते हैं, जैसे कि इन्फेंसी एज होती है बच्चे की, या फिर कोई प्रेग्नेंट महिला है, या फिर कोई महिला ऐसी है जो एक चाइल्ड को नरिश कर रही है, तो उन लोगों को प्रोटीन की ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि उनके सेल्स क्या होते हैं, बनते और बिगड़ते रहते हैं, ठीक है। अब हम लोग अगर विटामिन्स की बात कर लें तो हमने पीछे देखा था हमारे विटामिन्स और मिनरल्स जो है वो प्रोटेक्टिव फूड के अंदर में आ रहे हैं, ठीक है। हम लोगों ने पीछे तीन पढ़े थे, एक एनर्जी गिविंग फूड, एक बॉडी बिल्डिंग फूड और दूसरा प्रोटेक्टिव फूड। तो प्रोटेक्टिव फूड में हमारा विटामिन्स और मिनरल्स आया था, बॉडी बिल्डिंग में हमारा प्रोटीन आया था और एनर्जी गिविंग में हमारा कार्बोहाइड्रेट और फैट आया था। तो विटामिन्स की हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि वेरी स्मॉल क्वांटिटी, तो स्मॉल और लार्ज कुछ नहीं है। विटामिन्स को हमारी बॉडी में विटामिन्स की ज़रूरत है। किन चीज़ों के लिए? हमारी आइज़ को, बोन्स को, टीथ को, गम्स को हेल्दी रखने के लिए, ठीक है। हमारी बॉडी को आ, किसी भी डिजीज़ से फाइट करने के लिए हमें विटामिन की ज़रूरत होती है। मैंने कल वाली क्लास में आप लोगों को बताया था कि कौन सा विटामिन है जो हमारी बॉडी को डिजीज़ से फाइट करने में मदद करता है। आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। The food items rich in vitamins all are called protective food as they protect our body from disease and keep us healthy, ठीक है। अब विटामिन्स भी हमारे दो तरीके के होते हैं, एक फैट सॉल्यूबल है, एक वाटर सॉल्यूबल है। तो अगर हम लोग फैट सॉल्यूबल विटामिन की बात कर लें तो ये सब चीज़ें आप लोग प्लीज़ नोट करिएगा क्योंकि यहीं से आपके क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है। तो फैट सॉल्यूबल विटामिन हमारे चार होते हैं, A D E K. Water soluble vitamin हमारे पाँच होते हैं, B one, B two, B three, B six, B twelve. In case आपको नहीं याद रहता है तो मैं आपको एक ट्रिक बता देती हूँ कि वन, टू और थ्री तो आपको याद ही रहेगा, फिर थ्री टू जा सिक्स होता है और सिक्स टू जा ट्वेल्व होता है। All right, such a simple trick. और इसके अलावा फॉलिक एसिड में भी, फॉलिक एसिड जो होता है वो आपका वाटर सॉल्यूबल होता है, together known as vitamin B complex. Folic acid का जो दूसरा नाम होता है उसको हम लोग विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं और विटामिन सी में भी होता है, ठीक है। विटामिन सी जो होता है वो भी आपका वाटर सॉल्यूबल होता है क्योंकि विटामिन सी जो होता है वो जैसे लेमन है, ठीक है, ऑरेंज है, इन सब चीज़ों में ज़्यादा पाया जाता है। तो ये सब चीज़ें अपने आप में कहीं ना कहीं लिक्विड फॉर्म में होती हैं। Since water soluble vitamins are not stored in the body, these need to be regularly supplied through food item like citric fruits, spinach and other green leaf vegetable. तो आपको ये याद रखना है कि जो आपका विटामिन है, वाटर सोल्यूबल विटामिन है, वो किन किन चीज़ों में पाया जाता है, ठीक है। ये जो आपको एग्जाम्पल्स यहाँ पर दिए गए हैं, आपको उन चीज़ों को ध्यान में रखना है। Lack of vitamin in the body can cause deficiency disease. अगर आपके शरीर में विटामिन की कमी होती है तो आपको डिसीज होती है। जैसे जिन लोगों की विटामिन ए की कमी हो जाती है उनको क्या होता है, उनको चश्मा लग जाता है। ऑलराइट, यहाँ पर ये कुछ विटामिन दे रखे हैं और ये उनके कुछ फंक्शंस दे रखे हैं। बट जो मेरे हैंड मेड नोट्स रहेंगे, जो नोट्स को हमने आप लोगों के लिए प्रिपेयर किया है, उसमें हम लोग विटामिन्स भी पढ़ेंगे, उनके सिम्टम्स भी पढ़ेंगे और उनके फंक्शंस भी पढ़ेंगे, ठीक है। फिलहाल आप लोग इन चीज़ों को देख लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। विटामिन ए क्या करता है, हमारी आँख को और स्किन को हेल्दी रखता है। विटामिन बी क्या करता है, body use energy from the, जो भी फूड हम लोग खाते हैं उससे जो हमारी बॉडी एनर्जी यूज़ करती है वो विटामिन बी वन के थ्रू करती है, ठीक है। विटामिन सी क्या करता है, विटामिन सी हमको इससे डिजीज़ से, इन्फेक्शन से फाइट करने में मदद करता है। विटामिन डी हमारे टीथ और बोन को हेल्दी रखता है। विटामिन ई जो है वो हमारी स्किन, हेयर और जो हम जैसे लोग धीरे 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 जब बूढ़े होते हैं तो जो उनके व्रिंकल्स वगैरह आने लगता है, उन सब चीज़ों में विटामिन ए जैसे लोग, आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि जो महिलाएं होती हैं वो विटामिन ई के कैप्सूल्स यूज़ करती हैं ताकि जो इनकी स्किन है वो बहुत ग्लोइंग दिखे। हम्म? अब विटामिन के जो है वो ब्लड क्लॉटिंग में मदद करता है। अब हम लोग बात कर लेंगे मिनरल्स की। मिनरल्स भी हमारा प्रोटेक्टिव फूड के अंदर में आता है। मिनरल्स ईट योर, जैसे मिनरल्स किन चीज़ों में मिलता है, आप यहाँ पे देख रहे हैं पम्पकिन सीड्स में हमको जिंक मिलता है, चॉकलेट्स में हमको आयरन मिलता है। अब बच्चे कहेंगे हाँ चलो ठीक है, ये तो बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल, ये वाला तो मम्मी को बताना पड़ेगा, ठीक है। अवाकाडो में हमको पोटेशियम मिलता है, केफिर में हमको कैल्शियम मिलता है, कैल्शियम हमको दूध में भी मिलता है, ठीक है। ये सब आप यहाँ पर स्पेनिच है और ब्राज़ील, इन सब चीज़ों में आप ये देख रहे हैं कि हमको कौन कौन से मिनरल्स मिल रहे हैं। Minerals are needed by our body in small amount, each one is essential for the proper growth of body and to maintain good health, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो मिनरल्स जो है वो हमारी बॉडी, बोन्स, मसल्स, ब्रेन, इन सबको अच्छे से काम करने में मदद करते हैं। Also important for making enzymes and hormones. There are two kind of minerals, macro और ट्रेस। तो required in large quantity include calcium, phosphorus, magnesium, sodium, potassium and sulphur. Required in small quantity, जो मैक्रो है वो हमको लार्ज क्वांटिटी में चाहिए होते हैं और जो ट्रेस मिनरल्स हैं वो हमको स्मॉल क्वांटिटी में चाहिए होते हैं। ऑलराइट, यहाँ पर मिनरल्स और उनके कुछ फंक्शंस दिए गए हैं। ये तो गूगल की इमेज है, इससे कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। अब हम लोग वाटर की भी बात करेंगे, जिसके बारे में लोग ज़्यादा बातें तो नहीं करते हैं, बट हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि वाटर जो है वो बॉडी के हर पार्ट में अपना एक रोल प्ले करता है, चाहे वो जॉइंट्स हों, चाहे वो लंग्स हों, चाहे वो मसल्स हों, बोन हो, ब्लड हो, लीवर हो, हार्ट हो, ब्रेन हो, किडनी हो, लिम्स हो, एक्स वाई जेड कुछ भी हो। हमारी बॉडी को अगर कोई इंसान बीमार होता है, कुछ होता है, तो डॉक्टर उसको बोलता है कि आपको कम से कम तीन से चार लीटर पानी पीना चाहिए, ठीक है। Help our body to perform many function like, जैसे जिन लोगों को डाइजेशन में प्रॉब्लम होती है तो वो लोग पानी ज़्यादा पिया करें। पानी ज़्यादा पीने से आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो अच्छे से वर्क करता है, ठीक है।
Help our body to perform many function like digestion, throwing out dissolve waste as urine and impure blood. Keep our body cool though sweating. जिन लोगों को पसीना ज़्यादा आता है उन लोगों को भी ये कहा जाता है कि पानी ज़्यादा पियो, और ज़्यादा पानी पीने से हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी सही रहता है। अब हम लोग बात कर लेंगे रफेज की। तो रफेज और डाइटरी, देखिए एक जो बैलेंस डाइट होता है, ठीक है, इन शॉर्ट आपको हम बता दें, ये चीज़ें मैंने अपने नोट्स में मेंशन की हुई हैं, बट अभी हम लोग अगर बुक को लेकर के चल रहे हैं तो अभी हम बुक को ही लेके चलेंगे, रफेज प्लस फाइबर, ठीक है। तो बैलेंस डाइट जो होती है उसमें आपको रफेज और फाइबर की जो मात्रा है वो बिल्कुल सही होती है। रफेज जो है वो डाइजेस्टिव सिस्टम में बहुत हेल्प करता है, फाइबर्स जो है वो डाइजेस्टिव सिस्टम में बहुत हेल्प करता है। जैसे कि जब portion of plant food that do not provide us any nutrition to our body but help in maintaining a healthy digestive system is called roughage. और डाइटरी फाइबर, होल ग्रेन, जैसे कि आटा छानते हैं तो उसकी जो भूसी होती है वो फाइबर होता है उसमें, ठीक है। Whole grain, flour, cereals, potatoes, fresh food, raw cooked vegetables, ये सब चीज़ें हमको रफेज देती हैं। इन सब चीज़ों में हमको रफेज मिलता है। It help in proper digestion of food and prevent constipation. Means जिन लोगों को पेट की कब्ज की समस्या रहती है उन लोगों को तो इस रफेज वाले फूड ज़्यादा खाने चाहिए, तो उनको डाइजेशन में बहुत मदद करता है। रफेज दो तरीके के होते हैं, एक सॉल्यूबल एक इनसॉल्यूबल। तो सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल से तो आपने इतना अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि अब हम लोग सॉल्यूबल के कुछ एग्जाम्पल्स अगर देख लें कि एप्पल, स्ट्रॉबेरी, पीच, राइस, ये सब एग्जाम्पल हैं रिच इन सॉल्यूबल रफेज, ठीक है, जो आपके ब्लड सर्कुलेशन में मदद करते हैं। Whole grain, carrot, cabbage, turnip, cauliflower, ये सब फूड आइटम्स हैं इनसॉल्यूबल के। सॉल्यूबल वही हैं जो आपके वाटर में सॉल्यूबल मीन्स सॉल्यूबल है, और इनसॉल्यूबल वो हैं जो आपके वाटर में सॉल्यूबल नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल्स आप लोग ज़रूर नोट करेंगे। Lack of insoluble roughage is the diet cause the stool to become hard and difficult to pass. This condition is called constipation. फिर से वही चीज़ है कि अगर आपके खाने में, आपकी डाइट में जो इनसॉल्यूबल रफेज है, यानी कि आपकी जो ये ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, ग्रेन है, कैरेट है, कैबेज है, टर्निप है, कॉलीफ्लावर, ये सब कम हो जाता है, तो जो आपका स्टूल है यानी कि जो आपका वेस्ट मटेरियल है, ठीक है, वो हार्ड हो जाता है और वो डिफ़िकल्ट होता है पास करने में, और फिर उसी से आपको कॉन्स्टिपेशन की, ठीक है, पाइल्स की, ये सब जैसी समस्याएँ देखने को मिलती हैं। ये तो आपका सॉल्यूबल फाइबर और वही इनसॉल्यूबल फाइबर है, तो ठीक है, ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में भी डिस्कस कर सकते हैं। इसके बाद एक पार्ट टू अभी हम आपके लिए और लेकर आएंगे इसी चैप्टर का। उम्मीद करेंगे कि आपको ये क्लास बच्चों अच्छी लगी होगी। अगर आपको क्लास पसंद आई है और आप भी मेरी तरह यूपी टेट की तैयारी करने में बिजी हैं तो प्लीज़ इस चैनल के साथ जुड़िए, क्योंकि यहीं से हम लोग मिल करके अपने साइंस का पेपर अच्छे नंबरों से पास करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you.